अगर तुम भी powerpoint में क्विज वीडियो बनाना चाहते हो तो ये कमाल का वीडियो आज का तुम्हारे लिए। देखो ये बेहतरीन powerpoint template है, इसमें तुमको कुछ भी नहीं करना, सारी चीज़ें बनी बनाई है, बस कॉपी पेस्ट करना है। यहाँ पे कुछ इस तरह सवाल आते हैं, जैसे पहला सवाल था, ये दूसरा सवाल आ गया, विश्व का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी कौन सा है। और फिर जब एक बार तुम एंटर बटन दबाओगे तो यहाँ पे काउंटडाउन टाइमर शुरू होगा और जैसे ही काउंटडाउन टाइमर खत्म होगा यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा, ये फोटो भी आ जाएगा। तो इस तरह से तुम इसमें बहुत ही कमाल के क्विज वीडियो बना सकते हो, यानी कि इसमें कॉपी पेस्ट करना है, जो भी सवाल है उसको कॉपी पेस्ट करके अपना सवाल बदल दो, जो यहाँ फोटो है उसको बदल दो और जो राइट आंसर है उसको बदल दो, और इस तरह तुम यहाँ पे एक बहुत ही कमाल का क्विज बना सकते हो। उसके बाद इस पूरे स्क्रीन को रिकॉर्ड करके तुम वीडियो बना सकते हो और चाहो तो यूट्यूब पे चैनल बना के अपलोड करके बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। तो ये बहुत ही कमाल का टेम्पलेट इसे मैंने बनाया है, इसमें सारी चीज़ें कॉपीराइट फ्री है। तो तुम इसको कैसे डाउनलोड करोगे, कैसे एडिट करोगे, चलो मैं आगे वीडियो में तुम्हें बताता हूँ। वीडियो को ध्यान से देखना वरना तुम इसको डाउनलोड नहीं कर पाओगे। तो यहाँ से हम बाहर निकलते हैं। जब तुम इसे डाउनलोड करोगे तो तुम्हारे सामने कुछ इस तरह से नौ पेज इसमें ओपन हो जाएंगे। अगर तुम्हें इसमें और पेज बढ़ाना है तो जैसे लास्ट वाला है, ये वाला पेज है, कंट्रोल डी दबा दोगे तो यहाँ पे इसका एक डुप्लीकेट और बन जाएगा, जिसमें तुम्हें फ़ोटो और यहाँ पे क्वेश्चन और उसके आंसर को चेंज कर लेना है। कैसे चेंज करना है, देखो पहले वाले स्लाइड में हम आ गए, पहला क्वेश्चन है हमारा। अगर मान लो कि यहाँ पे जो क्वेश्चन है इसको तुम अपने भाषा में लिखना चाहते हो तो कंट्रोल ए दबाओ, पूरा सेलेक्ट हो जाएगा, डिलीट कर दो और फिर यहाँ जो भी तुम्हें टाइप करना है वो यहाँ तुम टाइप कर सकते हो। या फिर अगर तुमने कोई मटेरियल कॉपी फ्री, कॉपीराइट फ्री लिख रखा है तो उसे वहाँ से यहाँ कॉपी पेस्ट कर सकते हो। अब मान लो तुम्हारा जो सवाल है वो बड़ा है, जैसे ये मेरा सवाल है, मान लो तुमने कोई ऐसा सवाल लिया जो कि तीन लाइन में आ रहा है, तो हमें क्या करना है, इसके फॉन्ट के साइज़ को छोटा करके इसी बॉक्स में एडजस्ट करना है। तो उसके लिए पूरे अपने सवाल को सेलेक्ट कर लेना है और ऊपर यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये जो पैनल है यहाँ से फॉन्ट के साइज़ को बदला जाता है, फॉन्ट के साइज़ को छोटा बड़ा किया जा सकता है, पूरे फॉन्ट को बदल सकते हो, लिखे हुए को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हो या फिर उसका कलर बदल सकते हो। सारी चीज़ें यहाँ से इस पैनल से होती हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने सवाल को सेलेक्ट कर लिया है और जैसे इसे मैं क्लिक करूँगा तो देखो सवाल छोटा होता जाता है। तो अगर हम कोई बड़ा सवाल ले लेते हैं तो उसको छोटा करके इस बॉक्स में एडजस्ट कर लेंगे, या फिर कोई ऐसा सवाल है जो एक लाइन का ही है और बॉक्स बिल्कुल खाली खाली दिख रहा है तो हम इसको बढ़ा के थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे ताकि बॉक्स भरा भरा सा दिखे। इसके कलर को चेंज करना है, आप यहाँ से इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे अभी रेड है, जैसे ये रेड है, हम यहाँ पे इसे डार्क ब्लू कर सकते हैं, लाइट ब्लू कर सकते हैं, पर्पल कर सकते हैं, जो कलर चाहे वो कलर हम यहाँ पे ले सकते हैं, ब्लैक कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे रेड कर देता हूँ तो रेड हो गया। ठीक इसी प्रकार जब तुम्हारा क्वेश्चन यहाँ पे हो जाए तो ये आंसर जैसे भालू लिखा हुआ है इसे तुम्हें सेलेक्ट करना है और यहाँ पे जो भी तुम्हारा राइट आंसर है वो राइट आंसर यहाँ पे लिख देना है, बस और कुछ नहीं करना है। उसके अलावा जो ये फोटो है, अगर तुम चाहते हो इस फोटो को लगाना तो यहाँ फोटो के ऊपर राइट क्लिक करना है, चेंज पिक्चर, दिस डिवाइस, और जो भी फोटो तुमने जहाँ भी आ, अपने इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तुमने सेव कर रखा है वहाँ से तुम्हें फ़ोटो ले लेना है। जैसे यहाँ पे एक फ़ोटो मैं लेके दिखाता हूँ, जैसे मान लो कि यहाँ पे यहाँ गए और एक ये फ़ोटो मैं ले लेता हूँ फ्लैग का, ये देखो ये फ्लैग का फ़ोटो आ गया। ठीक वो फ़ोटो उतना ही बड़ा आएगा जितना बड़ा यहाँ पे लगा हुआ है, ना उसको तुमको छोटा करना पड़ेगा ना बड़ा करना पड़ेगा, अपने आप वो फ़ोटो एडजस्ट हो जाएगा। इसी तरह एक एक स्लाइड को तुम्हें यहाँ पे बदलते जाना है और जैसे ही सारे स्लाइड बदल जाएंगे तो यहाँ पे तुम इसको फुल स्क्रीन मोड में प्ले करोगे और अपने लैपटॉप कंप्यूटर के स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करके आप इसके पूरे वीडियो को रिकॉर्ड करोगे। ऐसे हर स्लाइड को प्ले करते जाओगे और स्क्रीन को रिकॉर्ड करते जाओगे। यहाँ पे चाहो तो तुम वॉइस ओवर कर सकते हो या फिर यहाँ पे चाहो तो तुम कॉपीराइट फ्री म्यूजिक भी लगा सकते हो। तो इसमें तुमको एक कमाल का वीडियो बन जाएगा। अगर मान लो तुम्हारे लैपटॉप कंप्यूटर में कोई स्क्रीन रिकॉर्डर नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे एडिट करने के बाद इस ppt को अपने मोबाइल में भेज लो और मोबाइल में प्ले कर लो और वहाँ के स्क्रीन रिकॉर्डर से रिकॉर्ड करके वीडियो बना सकते हो। तो इस ppt की खास बात यह है कि इसको तुम मोबाइल में भी प्ले करोगे तो चल जाएगा और मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डर से स्क्रीन को रिकॉर्ड करके वीडियो बना सकते हो। उसके बाद जब इसको अगर सेव करना चाहते हो तो सिंपली फाइल को यहाँ क्लिक करना है, सेव एज पे जाना है और यहाँ पे डेस्कटॉप चुनना है या फिर तुम जहाँ इसको सेव करना चाहते हो वो लोकेशन यहाँ सेलेक्ट करना है। यहाँ पे ऊपर फाइल का नेम देना है और सेव को क्लिक कर देना है। ये तुम्हारे लैपटॉप कंप्यूटर के अंदर सेव हो जाएगा। अब इसको डाउनलोड कैसे करना है, देखो इसको डाउनलोड करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको क्लिक करो और डाउनलोड कर लो। वहाँ पे तुम्हें पासवर्ड पूछा जाएगा तो इसका पासवर्ड है two three four five, two three four five इसका पासवर्ड है, पासवर्ड से खुल जाएगा। वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।